सुजलाम संस्थान द्वारा 12 से 9 अप्रैल तक श्रीमाधोपुर विधानसभा के क्षेत्र में गांव-गांव ढाड़ी ढाड़ी जल संरक्षण, पर्यावरण सुरक्षा एवं कुंभाराम लिफ्ट पेयजल परियोजना लाने की मांग के लिए जल यात्रा निकाली गई। यात्रा के संयोजक डॉक्टर योगेश यादव ने कहा कि विश्व स्तर पर श्रीमाधोपुर विधानसभा क्षेत्र पेयजल की दृष्टि से दसवें स्थान का सूखाग्रस्त घोषित है। पानी की किल्लत के कारण लोग पलायन को मजबूर हैं। सह संयोजक डॉक्टर कविता यादव ने महिलाओं की पीड़ा को जनजागृति से सरकार तक पहुंचाने का संकल्प लिया। पर्यावरण गतिविधि प्रांतीय प्रचार प्रमुख विवेकानंद जोशी ने कहा कि जल यात्रा का मकसद विरोध या प्रदर्शन नहीं है, बल्कि पानी की एक एक बूंद बचाना है। विवेकानंद ने कहा कि पानी संरक्षण के लिए समाज के हर वर्ग की भागीदारी आवश्यक है। यात्रा के प्रवक्ता दिनेश गोविंद शर्मा ने कहा कि श्रीमाधोपुर की जनता को शुद्ध पेयजल एवं सिंचाई जल मिल हेतु एक लाख संकल्प पद पत्र भरवाकर माननीय राष्ट्रपति एवं केंद्रीय जल शक्ति मंत्री को सौंपे जाएंगे। यात्रा के दौरान जल पंचायत जन जागृति हेतु मसाल जुलूस, मौन जुलूस, पैदल मार्च पंद्रह अप्रैल को रात आठ बजे कवि सम्मेलन किया जाएगा। जल यात्रा के समन्वयक दिलीप सिंह शेखावत व मुकेश शर्मा ने बताया कि यात्रा 12 अप्रैल से सुबह 9 बजे त्रिवेणी धाम से प्रारंभ होगी। 12 अप्रैल को अजमेरी, 13 को काला कोटा, 14 को कल्याणपुर, 15 को अजीतगढ़, 16 को मुंडरू, 17 को कंचनपुर, 18 को अरनिया में रात्रि चौपाल का आयोजन रखा गया है। यात्रा के दरमियान शहरी व ग्रामीण इलाकों में जल यात्रा निकालकर जल संरक्षण, पर्यावरण सुरक्षा एवं नहर लाने की मांग का संदेश दिया जाएगा। इस अवसर पर जल यात्रा के नहर लाओ श्रीमाधोपुर बचाओ पोस्टर का विमोचन भी किया गया।